साहूकार, देरी से आने के लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। कहिए समस्या क्या है?
महाराज, मैं अपनी पुत्री का विवाह इस युवक से करना चाहता हूं,
तो इसमें समस्या क्या है?
महाराज, समस्या ये है कि हम इस युवक से विवाह नहीं करना चाहते।
किंतु क्यों? क्या कमी है इस युवक में?
कमी कुछ नहीं है महाराज, किंतु हमें ये प्रिय नहीं।
तो समस्या पिता के अधिकार और पुत्री के चुनाव की है। आप पिता हैं, इसलिए निश्चित रूप से आप ये सोच रहे होंगे कि आपकी पुत्री की समझ अभी इतनी विकसित नहीं हुई कि वो स्वयं अपने विवाह का निर्णय ले सके। किंतु मत भूलिए, आप में और आपकी पुत्री में केवल इतना ही अंतर है कि आप उससे कुछ समय पूर्व इस संसार में आए। इसलिए हमारा निर्णय यह है कि ठहरो।
महाराज,
सम्राट, कौन हो तुम? तुम्हारा दुस्साहस कैसे हुआ हमारे सिंहासन पर बैठने का? दुस्साहसी तो तुम हो जो हमारा रूप धरकर हमारे दरबार में आ गए। इससे पहले कि हम तुम्हारे नकली सर को तुम्हारे धड़ से अलग कर दें, अपने वास्तविक रूप में आ जाओ बहुरूपी है। यदि तुम रूप बदलने का कोई अपना अभिनय दिखाने आए हो तो हम तुम पर प्रसन्न हुए कलाकार। अपने वास्तविक रूप में आओ और पुरस्कार ग्रहण करो। उज्जैनी के बदले एक हार जो उज्जैनी को धन से तोलता हो वो यहां का राजा हो ही नहीं सकता। एक राजा का धर्म होता है कि अपराधी को दंड देने से पहले उसे एक अवसर दे। इसलिए हम तुम्हें अवसर दे रहे थे जिससे तुम अपना अपराध स्वीकार कर लो, किंतु तुम जब तक दंड नहीं पाओगे सत्य नहीं कहोगे। विराट सिंह जी, बंदी बना लीजिए इस बहरूपिये को। विराट सिंह जी, हमें बंदी बनाने से पहले ये तो पता कर लीजिए कि आपके वास्तविक सम्राट कौन है।
और हमीर जी, हमारी कुछ समझ में नहीं आ रहा है कौन बहरूपिया है और कौन सम्राट।
वराहमिहिर जी, प्रेत घाटी जाने से पहले उज्जैनी का उत्तरदायित्व तो हमने आपको सौंपा था, फिर हमारी अनुपस्थिति में ये बहरूपिया यहाँ का राजा कैसे बन गया? इसका उत्तर वराहमिहिर जी नहीं, तुम्हें हम देंगे बहरूपिये। यदि तुम तलवार की भाषा ही समझते हो तो ठीक है, अब हमारी तलवार इस बात का निर्णय करेगी कि कौन असली और कौन नकली।
रुकिए महाराज, बल से समस्या का समाधान नहीं होगा।
तो और कौन सा मार्ग है वराहमिहिर जी इस बहुरूपिये को उज्जैनी से निष्कासित करने का?
महाराज, हम नहीं जानते कि आप दोनों में से हमारा वास्तविक सम्राट कौन है, इसलिए जब तक इस वास्तविकता का पता नहीं चलता आप दोनों में से कोई भी हमारा सम्राट नहीं।
इस बहुरूपिये को देखकर हम स्वयं भ्रम में पड़ गए, तो और कौन है इस राज्य में जो हमारा निर्णय कर सके?
महाराज, जब उज्जैन का सम्राट किसी समस्या का समाधान नहीं कर पाता तो उस समस्या का समाधान नवरत्न सभा करती है। इसलिए हम नवरत्न अब ये निर्णय लेंगे कि आप दोनों में से कौन हमारा वास्तविक महाराज है और कौन है बहरूपिया।
भद्रकाल की माया है ये। <laughs> ना कोई सोच सके ना कोई समझ सके। एक तरफ विक्रम तो दूसरी तरफ विष पुरुष। दिखने में दोनों एक समान, कोई भी अंतर नहीं। <laughs> कर लो कर लो, जितना प्रयास करना है कर लो, <laughs> किंतु ये जान ही नहीं पाओगे कि वास्तव में विक्रम है कौन।
हमारे लिए कितनी दुर्भाग्य की बात है कि इस पूरे संसार में एक ही सम्राट Vikramaditya हैं और हम उन्हें भी पहचान नहीं पा रहे हैं।
वराहमिहिर जी, कल नवरत्न सभा में दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
जो व्यक्ति हमारे महाराज का रूप धारण कर सकता है वो एक रात में कितना अनर्थ कर सकता है। इसलिए इस समस्या का समाधान हमें आज ही ढूंढना होगा।
किंतु वराहमिहिर जी, हम ये सब करेंगे कैसे?
मुझे ऐसा लगता है कि इस समस्या का हल मैंने ढूंढ लिया है और इसीलिए मैंने अपने एक विशेष मित्र को यहां पर बुलाया।
कहिए वराह मिहिर जी, ग्रहों और नक्षत्रों के ज्ञाता ने आज इस छोटी सी चिड़िया को यहाँ पर क्यों बुलाया है?
विपश्यना, हमें तुम्हारी सहायता की आवश्यकता है। हमारे समक्ष एक ऐसी समस्या है जिसका समाधान केवल तुम्हारे पास।
कौन हो तुम? तुम्हारा दुस्साहस कैसे हुआ हमारे सिंहासन पर बैठने का? दुस्साहसी तो तुम हो जो हमारा रूप धरकर हमारे दरबार में आ गए। हमारी अनुपस्थिति में ये बहरूपिया यहाँ का राजा कैसे बन गया? इसका उत्तर वराहमिहिर जी नहीं, तुम्हें हम देंगे बहरूपिये।
रुकिए,
बस इतनी सी बात। विपासना आ गई है, समझिए आपकी सारी समस्या हल हो गई।
इस पूरे संसार में केवल हमारे सम्राट Vikramaditya हैं जो पक्षियों की बोली को पहचानते हैं। अब यह साफ हो जाएगा कि बहरूपिया कौन है और वास्तविक सम्राट कौन। इनका भेद हम सबको ज्ञात हो जाएगा।
हमने स्वप्न में भी नहीं सोचा था राज्य में इतनी बड़ी समस्या हमारी प्रतीक्षा कर रही होगी। समझ में नहीं आ रहा किस प्रकार भेद खोले हम उस बहरूपिये का। पक्षी किस संकट की बात कर रही है, हमें देखना होगा।
छोड़ो, छोड़ो मुझे। कौन हो तुम?
मैं विष पुरुष हूं। तुम्हारी और तुम्हारे महाराज की मृत्यु हूं मैं।
अच्छा, तो तुम हो वो बहरूपिया। किंतु अधिक प्रसन्न होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि तुम्हारा भेद अब खुल चुका है।
<laughs> भेद नहीं, तुम्हारी मृत्यु का द्वार खुल चुका है, क्योंकि जब तुम जीवित ही नहीं रहोगी तो मेरा भेद कौन किसे बताएगा? <laughs> जब तक मेरा उद्देश्य पूरा नहीं हो जाता, कोई भी मेरा भेद नहीं खोल पाएगा।
यहाँ पर वही व्यक्ति आ सकता है जो पक्षियों की बोली को पहचान सके, अर्थात जो यहाँ पर आएंगे वही हमारे वास्तविक महाराज होंगे।
आप सब यहां? तो पक्षी कहां है?
हमें क्षमा करें महाराज, उस पक्षी को हम ही ने आपके पास भेजा था ताकि हम आप में और बहरूपी में भेद कर सकें।
हमें क्षमा कर दीजिए महाराज, आपके नवरत्न होकर भी हम आपको पहचान नहीं पाए।
ये समय अपनी भूल पर पश्चाताप करने का नहीं है, उस बहरूपिये को बंदी बनाने का है। कहां है वो? हम यहां हैं षड्यंत्रकारी। वराहमिहिर जी, हमें आने में तनिक देर क्या हो गई? आप अपने ही महाराज को बंदी बनाने की योजना बनाने लग गए। वराहमिहिर जी, आप सत्य को सामने पाकर भी पुनः भ्रम को गले लगा रहे हैं। आपके वास्तविक महाराज हम हैं। हीरा स्वयं कभी अपना परिचय नहीं देता। कुछ समझे बहरूपिये? रात भर जी लो महाराज का जीवन, कल सभा में नवरत्न तुम्हारा भेद खोल ही देंगे। उसी की प्रतीक्षा तो हमें भी है, कब तुम्हारा भेद खुले और कब तुम्हें हम मृत्यु दंड दें।
विक्रमादित्य, यदि मैं चाहूं तो मेरा विष पुरुष एक क्षण में तुम्हारा अंत कर सकता है, किंतु अभी तुम्हारा मरना मेरे किसी काम का ना होगा जब तक मेरा विष पुरुष तुम्हारी अंतरात्मा को धारण ना कर ले। यही तो एक कारण है तुम्हारे जीवित रहने का। <laughs> बस एक बार, एक बार मेरा विष पुरुष उज्जैनी का सम्राट घोषित हो जाए, उसके पश्चात तुम्हारी ये आत्मा, तुम्हारी ऊर्जा, तुम्हारे गुण, तुम्हारी शक्तियों को धारण कर लेगा और फिर उस बेताल को घसीटता हुआ मेरे सामने ले आएगा और पूरा करेगा मेरा 1100 वर्षों पुराना स्वप्न पूर्ण हो जाएगा। <laughs> विक्रम, अब तुम्हारे और तुम्हारी उज्जैनी के समाप्त होने का समय आ गया है राजन।
महाराज, आप कहाँ हैं महाराज?
हम यहां हैं महारानी।
महाराज,
महारानी,
ये कैसे संभव है?
आप रुक क्यों गई महारानी? आइए, गले लगिए हमारे। बस करो बहरूपिये, हमारी पत्नी के बारे में कुछ मत बोलना। महारानी, इधर देखिए, हम हैं आपके महाराज। इसका निर्णय महारानी ही करेंगी। कौन है बहरूपिया और कौन है वास्तविक सम्राट। महारानी, ध्यान से देखिए हमें और बताइए कौन है आपका पति।
एक रूप, एक स्वर, एक भाव, इनमें तो हमारा हृदय भी भेद नहीं कर पा रहा है।
महारानी, हमारे रूप को नहीं, हमारी आंखों में देखिए, सत्य स्वयं आपके सम्मुख आ जाएगा। महारानी, अपनी आंखें बंद कीजिए और आभास कीजिए हमारा। आप स्वयं जान जाएंगे कि हम ही आपके महाराज।
हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है, नहीं समझ पा रहे हम। वास्तविक में आप दोनों में से कौन हमारे महाराज है?
महारानी आप आ गई?
आचार्य जी, आचार्य जी, ये सब क्या हो रहा है?
महारानी, इसीलिए हमने आपको यहां पर बुलाया है। ये ऐसा संकट है जो आज तक हमारे जीवन में पहले कभी नहीं आया और हमें ऐसा लगता है इसका कोई समाधान नहीं। जब तक तुम दोनों का सत्य सिद्ध नहीं हो जाता तब तक तुम में से कोई भी महारानी से बात नहीं करेगा। आइए महारानी।
महारानी,
एक स्त्री के जीवन में इससे बड़ा धर्म संकट कभी आया ही नहीं होगा कि वो अपने ही पति को ना पहचान सके।
विक्रम, मैं तुमसे तुम्हारा सब कुछ छीन लूंगा, तुम्हारा धर्म, तुम्हारा राज्य और तुम्हारा आत्म तत्व, सब कुछ। उसके पश्चात मैं तुम्हें अपने हाथों से मृत्यु दंड दूंगा। बस एक बार यह सिद्ध हो जाए कि तुम बहरूपिये हो और मैं उज्जैनी का सम्राट।
हम सभी नवरत्न महाराज विक्रमादित्य के आरंभ के दिनों से न केवल उनके अनुचर रहे, बल्कि महाराज विक्रमादित्य के जीवन में घटित उन घटनाओं से भी अवगत हैं और साक्षी हैं। ऐसी घटनाओं जिन्हें महाराज विक्रमादित्य के अतिरिक्त और कोई नहीं जानता। कोई भी बहरूपिया महाराज विक्रमादित्य का रूप तो धारण कर सकता है, परंतु उनके जीवन के अनछुए पहलू को नहीं जान सकता। इसलिए नवरत्न आपसे प्रश्न पूछेंगे और इन प्रश्नों के उत्तर के आधार पर हम ये निर्धारित करेंगे कि आप दोनों में से महाराज विक्रमादित्य, वास्तविक महाराज विक्रमादित्य है कौन।
विक्रम के जीवन से जुड़े तुम्हारे सभी प्रश्नों के उत्तर हैं इस विश्व पुरुष के पास।
तो बताइए कि महाराज विक्रमादित्य ने काल का प्रथम दर्शन किस रूप में किया था?
हमने काल को प्रथम बार अश्व रूप में देखा था और वो अश्व काले रंग का था और वो एक निर्दोष व्यक्ति के प्राण लेने का प्रयत्न कर रहा था।
वाराह मिहिर जी, इन दोनों व्यक्तियों के उत्तर सुनकर ऐसा लग रहा है कि दोनों ने एक ही जीवन जिया हो, इसलिए इनमें से कौन हमारे महाराज हैं और कौन बहरूपिया, इसका निर्णय हम भी नहीं कर सकते।
असली विक्रम वही होगा जिसे मैं चाहूंगा। अब वो समय आ गया है मेरे विश्व पुरुष को चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य बनाने का।
महाराज विक्रमादित्य के बारे में आप लोग जो भी जानते थे उन सारी बातों से ये दोनों ही अवगत, इसलिए ये आप दोनों में भेद स्थापित नहीं कर पाए। इसलिए आप दोनों को स्वयं यह सिद्ध करना पड़ेगा कि आप दोनों में से वास्तविक महाराज विक्रमादित्य है कौन।
वराह मिहिर जी, अनर्थ हो गया। उज्जैनी पर घोर संकट आ गया।
आकाश से ऐसी बिजली गिर रही है जैसे आज संपूर्ण उज्जैनी समाप्त हो जाएगी।
अब हमारी बातें नहीं, हमारा कर्म ये सिद्ध करेगा कि हम में से कौन है चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य। देव भद्रकाल ने चल दी अपनी चाल। अब मुझे उज्जैनी का सम्राट बनने से कोई नहीं रोक सकता।